नमस्कार दोस्तों, डेट आज के देखो 22 नवंबर 2024 है और स्वागत है आपका editorial discussion में। आज टोटल तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, क्या Social Media से डेमोक्रेसी को फायदे के बजाय नुकसान ज़्यादा हो रहे हैं। ये देखो एक इंटरव्यू की फॉर्म में आर्टिकल है और बीच-बीच में कहीं बायस्ड भी है, लेकिन यूपीएससी में हम कैसे पॉइंट्स यूज कर सकते हैं उस हिसाब से हम ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे। फिर आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, क्या all India judicial service establish करने की आवश्यकता है। जैसे देखो ऑल इंडिया एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है, मतलब ये आईएएस ऑल इंडिया सर्विस है, आईपीएस ऑल इंडिया सर्विस है, forest service all India service है, तो क्या इसी प्रकार की एक जुडिशियल सर्विस भी होनी चाहिए। फिर आर्टिकल हम ये डिस्कस करेंगे, राइटर्स इसमें बोल रहे हैं EHRA establish की जाए, इन्वायरमेंटल हेल्थ रेगुलेटरी एजेंसी। लेकिन डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले एक फेमस लाइफ बोट डायलेमा मैं आपसे पूछना चाहता हूं। इस पर ना यूपीएससी केस स्टडी पूछ चुकी है एथिक्स में, थोड़ा अलग फॉर्म में था। यूपीएससी ने उस प्रकार से पूछा था कि डिजास्टर आ चुका है और रेस्क्यू ऑपरेशन आप चला रहे हो, तो आप किस किस को पहले रेस्क्यू करोगे, उस टाइप में यूपीएससी ने वो केस स्टडी एथिक्स में पूछी थी। लेकिन इसको थोड़ा ना आपको अलग ढंग से आंसर देना है, जो ये लाइफ बोट डायलेमा मैं आपसे पूछना चाहता हूं। ये डायलेमा मैं जानबूझ के आपसे इसलिए पूछ रहा हूं ताकि आपकी थॉट प्रोसेस डेवलप हो। एक जहाज डूब रहा है, जैसे टाइटैनिक डूब गया था ना, टाइटैनिक डूबा था, लाइफ बोट्स की कमी थी। तो अब जो जहाज डूब रहा है ना, उसमें देखो 20 पैसेंजर्स बचे हैं और एक लाइफ बोट बची है जिसमें 10 पैसेंजर एडजस्ट हो सकते हैं, 10 से ज्यादा नहीं। तो डायलेमा है, कौन से 10 पैसेंजर्स जाएंगे जिनकी जान बचेगी और कौन से 10 पैसेंजर नहीं जाएंगे, कैसे डिसाइड होगा। अब देखो अलग-अलग थ्योरीज हैं, जैसे एक मैं आपको एक डायमेंशन दे रहा हूं, बाकी अलग-अलग डायमेंशन में आप सोचिएगा। जैसे एक डायमेंशन ये है यूटिलिटेरियनिज्म की, कि आप ऐसे पैसेंजर्स का चुनाव करो जैसे डॉक्टर है, टीचर है, ऐसे पैसेंजर्स का चुनाव करो जो सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करेंगे, जो सोसाइटी में प्रोग्रेस लेके आएंगे, बाकी लोगों को फायदा होगा। अगर कोई गैम्बलर है तो ऐसे छोड़ दो इनको, ये वैसे भी सोसाइटी में कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं, समझे। यूटिलिटेरियनिज्म का कंसेप्ट बोलता है greatest happiness of greatest number, मतलब ऐसे पैसेंजर्स को बचाओ जिससे बाकी लोगों की समाज में हैप्पीनेस बढ़े, जो समाज में कुछ कंट्रीब्यूट करें। और जो पैसेंजर कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं बल्कि नुकसान पहुंचा रहे हैं, कोई क्रिमिनल है, चोर है, उसको छोड़ दो। तो एक डायमेंशन ये है। एक दो डायमेंशन और भी आपको बता देता हूं।
जो यूपीएससी ने केस स्टडी पूछी थी उसमें यूपीएससी ने बाकायदा बताया था कि एक प्रेग्नेंट लेडी है, कोई एल्डर सिटीजन है, कोई सेक्रेटरी है। तो आप इस प्रकार से भी अपना आंसर फ्रेम कर सकते हो जो आपको लगे कि मैं पहले प्रायोरिटी दूंगा जो प्रेग्नेंट वुमन है या फिर बच्चे हैं या फिर एल्डर्स हैं उनको बचाऊंगा। लेकिन यूटिलिटेरियनिज्म वाली अप्रोच ये बोलेगी कि बूढ़ों को बचाने से क्या फ़ायदा, वो ज़्यादा वैसे भी जिएंगे नहीं। एक अप्रोच ये कहती है कि सबकी जो जान है वो इक्वल है, मतलब ये आप कैसे डिसाइड कर सकते हो कौन कम जिएगा कोई ज़्यादा जिएगा, सबकी जो लाइफ है वो इक्वल है, किसी को किसी को एक्सक्लूड करने का अधिकार नहीं है। तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में कैसे आप डिसाइड करोगे कि कौन से दस लोगों को उस बोट पे जाना चाहिए और कौन से दस लोगों को नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे सेल्फ सेक्रीफाइस वाला भी एंगल आना आता है कि वॉलंटरी जो डिसाइड कर सकें, लेकिन आज के युग के हिसाब से कोई वॉलंटरी डिसाइड करेगा ही नहीं कि भाई मैं अपनी जान देता हूं। तो आप बताइए कमेंट बॉक्स में बताइए। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो Social Media से संबंधित है। क्या जो Social Media है वो डेमोक्रेसी को नुकसान ज्यादा पहुंचा रही है एज कंपेरिजन टू फायदा? इस आर्टिकल में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे बैकग्राउंड के साथ में। आप सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2004 में फेसबुक लॉन्च हुआ और दो साल बाद यानी 2006 में आया ट्विटर, जिसे आज के समय में एक्स के नाम से जाना जाता है। 2009 में व्हाट्सएप लॉन्च हुआ था और 2022 में ट्विटर को परचेज कर लिया था इलोन मस्क ने और नाम चेंज करके रख दिया एक्स। अभी एक कंट्रोवर्सी सामने आई। यूके का ना एक न्यूज़पेपर है द गार्डियन, फेमस न्यूज़पेपर है, जैसे हमारा इंडियन एक्सप्रेस है वैसे ही मान लीजिए यूके का न्यूज़पेपर है द गार्डियन. इन्होंने ना एक्स को क्विट कर दिया, ट्विटर को छोड़ दिया, यानी एक्स को छोड़ दिया। आरोप ये लगाया इस न्यूज़पेपर ने कि देखो आज के समय में ना एक्स पर यानी ट्विटर पर इलोन मस्क का जो इन्फ्लुएंस है वो काफी ज्यादा बढ़ गया है, वो पॉलिटिकल डिस्कोर्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं। आज के समय में देखो ट्विटर पे ना 350 मिलियन यूजर्स हैं और जब से इलोन मस्क ने खरीदा है ना ट्विटर को, तब से देखो सेफ्टी टीम्स जो हैं उनको हटा दिया गया है ट्विटर से। Elon Musk freedom of speech and expression की काफी बात करते हैं। वो कहते हैं कि मेरे से पहले ना जब तक मेरे पास ट्विटर नहीं था, बहुत बायस्ड होकर काम करता था ट्विटर, और पर्टिकुलर आइडियोलॉजी के, आपको बताऊं उनका क्या कहना था, जो राइट विंग आइडियोलॉजी है जो ट्रंप को सपोर्ट करते हैं रिपब्लिकन पार्टी, उनके फेवर के जो पोस्ट हैं वो हटा दिए जाते थे सेफ्टी के नाम पे। तो जैसे ही इलोन मस्क ने ट्विटर को परचेज किया, उन्होंने सेफ्टी टीम्स को हटा दिया और पोस्ट और बोला कि जो पोस्ट करना चाहते हो पोस्ट करो।
मतलब इसका मतलब ये नहीं कि आप न्यूडिटी वाली वीडियोस पोस्ट करने लगो, लेकिन कहने का मतलब है इन्होंने कंटेंट मॉडरेशन को काफ़ी ज़्यादा लिबरल कर दिया, कमज़ोर कर दिया। इन पर एक आरोप यह भी लगता है कि इन्होंने ट्विटर का एल्गोरिथम चेंज कर दिया और आजकल जो एक्स है वो इलोन मस्क को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता है। इनकी पोस्ट, इनकी प्रोफाइल बहुत ज़्यादा शेयर होती है, एल्गोरिथम इस प्रकार से बना दिया गया है। फिर बात करते हैं फेसबुक की। फेसबुक पे तीन बिलियन यूजर्स हैं और फेसबुक पे देखो कंटेंट का जो मॉडरेशन है वो थोड़ा बेटर है, बट दिक्कत यह है इंडियन लैंग्वेजेस में मॉडरेटर नहीं है फेसबुक पे, और हेट स्पीच जो कंट्रोल है वो उतना ज़्यादा मजबूत नहीं है, लिमिटेड है। एक्स से बढ़िया है, लेकिन फिर भी फेसबुक पे कुछ खास नहीं है, हेट स्पीच को रोकने का जो मैकेनिज्म है वो उतना खास नहीं है। और व्हाट्सएप इंडिया में देखो सबसे ज़्यादा तो यूज़ व्हाट्सएप ही होता है व्हाट्सएप पे, लेकिन दिक्कत यह है मिस इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा शेयर होती है, एंड टू एंड इंक्रिप्शन है और ग्रुप फॉरवर्ड पर कोई खास कंट्रोल नहीं है। फेक न्यूज़ ग्रुप्स के थ्रू बहुत जल्दी वायरल होती है और इस पे कुछ खास कंट्रोल है नहीं व्हाट्सएप का। अब कुछ रियल एग्जाम्पल से इस आर्टिकल में शेयर किए जाते हैं। रियल एग्जाम्पल्स जैसे देखो श्रीलंका में ना 2018 में राइट्स हुए थे, फेसबुक पे हेट स्पीच काफी ज्यादा स्प्रेड हुई थी और श्रीलंका की लोकल लैंग्वेज में ना फेसबुक के मॉडरेटर्स थे ही नहीं, तो बहुत टाइम लग गया हेट स्पीचेस को हटाने में। पॉइंट समझ गए ना? अब जैसे इंडिया में इतनी सारी लैंग्वेजेस हैं, लोकल लैंग्वेज में कोई वीडियो वायरल हो जाएगी, हेट स्पीच वायरल हो जाएगी, तो फेसबुक के मॉडरेटर ही नहीं है लोकल लैंग्वेज में, कैसे उनको पता लगेगा ये हेट स्पीच है? जब तक वो वेरीफाई करेंगे कि ये हेट स्पीच है तब तक काफी देर हो चुकी होगी, आग की तरह वीडियो फैल चुकी होगी। आज के समय में देखो पैलेस्टीन और इसराइल के बीच में कंफ्लिक्ट चल रहा है। Social media से ना बिल्कुल रियल बेसिस पे अपडेट्स मिल रही हैं, क्या कुछ चल रहा है। जब इराक में वार हुआ 2003 में, उस समय Social Media इतना नहीं था, आज ज्यादा है, तो फायदा भी हो रहा है, रियल बेसिस पे, रियल टाइम बेसिस पे अपडेट्स मिल रही है, लेकिन देखो नुकसान भी है, मिस इन्फॉर्मेशन काफी सामने आ रही है इसराइल हमास वार में। इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है, चूंकि देखो यूजर्स की ना करंट Social Media प्लेटफॉर्म से ना काफी शिकायतें हैं, इसलिए कई अल्टरनेटिव्स भी इमर्ज होकर आई हैं। जैसे मस्तोडोन है एक, ये काफी ज्यादा पॉपुलर हो रही है। डिसेंट्रलाइज सिस्टम है इसमें, मतलब जो कम्युनिटीज है ना इस Social Media प्लेटफॉर्म्स पे, कम्युनिटीज खुद ही मॉडरेट करती हैं कैसा कंटेंट लाया जा सकता है कैसा नहीं लाया जा सकता है। बट दिक्कत यह है मस्तोडोन जो ये Social Media वेबसाइट है ना, नई वेबसाइट है, ये यूजर फ्रेंडली नहीं है। फिर एक और Social Media प्लेटफॉर्म का जिक्र किया जाता है जैसे ब्लू स्काई।
ब्लू स्काई नया प्लेटफॉर्म है और जर्नलिस्ट जो हैं, बहुत सारे जर्नलिस्ट इस पर शिफ्ट कर रहे हैं क्योंकि यहां पर कंटेंट मॉडरेशन काफी बेटर है और डेमोक्रेटिक वैल्यूज का ध्यान रखा जाता है। वैसे एक और फेसबुक ने भी एक्स जैसा यानी ट्विटर जैसा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था जिसका नाम था थ्रेड। शुरू में इनिशियली काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ, बाद में लेकिन पॉपुलैरिटी गिरती गई, लेकिन अब एक बार फिर से काफ़ी कम स्पीड से यूजर्स की संख्या बढ़ रही है। अब देखो, देखने वाली बात होगी ये जो अल्टरनेटिव वाले प्लेटफॉर्म हैं ये मजबूत होकर इमर्ज होते हैं या नहीं होते हैं। देखो, डेमोक्रेसी के मैं डेमोक्रेसी के लिए Social Media से पॉजिटिव इफेक्ट्स की मैं बात करूं, सबसे पहले है वॉइस टू कॉमन पीपल। जो कॉमन आम आदमी है ना, उनको आवाज मिलती है Social Media से। जैसे अन्ना हजारे की मूवमेंट हुई थी हमारे देश में 2011 में, उस मूवमेंट को पॉपुलर करने में Social Media ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। Social Media पे चीजें शेयर हुई थी और रामलीला मैदान में, इंडिया गेट पे हजारों लोग इकट्ठा हुए थे इस मूवमेंट को सपोर्ट करने के लिए। Social Media का एक फायदा यह होता है, क्विक इंफॉर्मेशन शेयरिंग हो जाती है। जैसे कोविड नाइनटीन के समय में ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी कम हो गई थी, लेकिन Social Media के माध्यम से रियल टाइम बेसिस पे अपडेट्स मिल रहे थे कहां पे ऑक्सीजन अवेलेबल है, हॉस्पिटल बेड्स की रियल टाइम अपडेट्स मिल रहे थे कि कहां पे कितने हॉस्पिटल बेड अवेलेबल हैं, प्लाज्मा डोनर्स की इंफॉर्मेशन मिल रही थी। तो ये फायदा होता है Social Media का कि इंफॉर्मेशन की क्विक शेयरिंग हो जाती है। फिर नेक्स्ट इसी से मिलता जुलता पॉइंट है कम्युनिटी ऑर्गेनाइजिंग। जैसे देखो चेन्नई में ना बाढ़ आई 2015 में, ट्विटर पे एक ना ट्रेंड आ गया हैशटैग चेन्नई रेन्स। तो ना इस हैशटैग से लोकल ग्रुप्स ने ना रिलीफ वर्क ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट कर दिया और इस हैशटैग की सहायता से ना पच्चीस हजार के आसपास वॉलंटियर्स ने इच्छा जाहिर की कि हम चेन्नई रेन्स में रिलीफ प्रोवाइड करने के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। और सबसे लास्ट में डेमोक्रेसी का यह फायदा होता है Social Media से, गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सकती है। आज के समय में देखो, मुझे सबसे अच्छी बात यह लगती है, जैसे किसी पुलिस ने मान लीजिए बदतमीजी कर दी, मार दिया किसी को वैसे ही थप्पड़, थोड़ी देर बाद खबर आती है सरकार ने उस पुलिस वाले को सस्पेंड कर दिया। मतलब अकाउंटेबिलिटी तो देखो सरकार की फिक्स होती है। आप बोल सकते हो कि हाँ सरकार आजकल मैनिपुलेट करती है Social Media को भी, वो पॉइंट अभी आएंगे नेगेटिव इफेक्ट्स में। लेकिन Social Media के माध्यम से जैसे निर्भया केस हुआ था, अभी ये कोलकाता वाला केस हुआ, किस प्रकार से ममता बनर्जी को मजबूर होना पड़ा, तो अकाउंटेबिलिटी सरकार की फिक्स होती है। अब बात करें नेगेटिव इफेक्ट्स की। नेगेटिव इफेक्ट्स क्या-क्या होते हैं, थोड़ा देखो मैं सिस्टमेटिक ढंग से इसको बता रहा हूं। आर्टिकल तो एक इंटरव्यू की फॉर्म में है, पहले मैंने आपको बैकग्राउंड बताया, फिर पॉजिटिव इफेक्ट्स बताए, अब मैंने नेगेटिव इफेक्ट्स आपको बता रहा हूं, फिर लास्ट में सॉल्यूशन की भी बात करेंगे। लेकिन आर्टिकल उतना सिस्टमेटिक ढंग से नहीं है।
नेगेटिव फैक्ट्स में देखो फेक न्यूज़ स्प्रेड होती है, जैसे कोविड नाइन्टीन में हमने बात की कि इस प्रकार से Social Media का फायदा हुआ लेकिन नुकसान भी हुआ। कोविड के बारे में बहुत सारे मिसबिलीफ, मिथ फैले, जैसे नींबू मिर्ची से कोविड ठीक हो जाता है, फाइव जी की वजह से कोविड स्प्रेड हो रहा है, ऐसे ऐसे जो फेक न्यूज़ है ना वो फैले। तो इससे ना जो पब्लिक हेल्थ क्राइसिस है ना बल्कि उनको और नुकसान पहुंचा। फिर दूसरा नेगेटिव फैक्ट है इको चैम्बर। इको चैम्बर मतलब एक ना Social Media पे रेगुलेशन तो है नहीं, तो अच्छे व्यूज लोग प्रकट नहीं करते हैं आसानी से Social Media पे, मतलब रैशनल व्यूज की काफी कमी देखने को मिलती है, शोर शराबा ज्यादा देखने को मिलता है। लोग अपनी पसंद की न्यूज देखते हैं सिर्फ, जो बीजेपी को सपोर्ट करेगा वो सिर्फ बीजेपी की न्यूज देखता है और उसे सच मानने लगता है, जो कांग्रेस की न्यूज देखता है वो सिर्फ कांग्रेस की न्यूज देखेगा, बाकी बीजेपी को गा-, गाली देगा। और Social Media का एल्गोरिथम भी ऐसा ही होता है कि आप जिस पार्टी से रिलेटेड, जिस लीडर से रिलेटेड न्यूज़ देखते हो ना, फिर बाद में वही रिकमेंडेशंस आपको आने लगती हैं। आपके जो व्यूज़ हैं रैशनल होने के बजाय और ज़्यादा एक तरफा होते जाते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट है पॉलिटिकल मैनिपुलेशन। पॉलिटिकल मैनिपुलेशन आपको याद होगा, जैसे कैम्ब्रिज एनालिटिका का ना एक स्कैंडल आया था, किस प्रकार से फेसबुक के 87 मिलियन यूजर्स का डेटा लीक हुआ, फिर उनको टारगेट करते हुए पॉलिटिकल एड्स बनाए गए। और आज के समय में तो देखो हर एक पार्टी का ना IT cell है और पूरा माहौल बनाने की कोशिश की जाती है, आर्टिफिशियल माहौल। आर्टिफिशियल माहौल जैसे एक वीडियो कोई आएगा, नीचे फिर उसी पॉलिटिकल पार्टी के कमेंट्स होते हैं, पूरी IT team उस पार्टी की काम कर रही होती है अपनी पार्टी के फेवर में ओपिनियन को मोबिलाइज करने के लिए, माहौल बनाने के लिए। तो ऐसा बहुत चलता है आज के समय में। तो पॉइंट क्या है? पॉइंट है पॉलिटिकल मैनिपुलेशन का। फिर देखो एक पॉइंट ये भी है, हेट स्पीच। जब देखो दो कम्युनिटीज के बीच में लड़ाई हो जाती है, जैसे मणिपुर में अभी है, तो उस समय ना Social Media आग में घी डालने का काम करता है। बहुत सारे फेक वीडियोस, पुराने वीडियोस लेकिन कंटेक्स्ट नया बना के प्रेजेंट कर दिया, नफरत वाले वीडियोस दूसरी कम्युनिटी के लोगों को मारने के लिए, ऐसे बहुत ज़्यादा शेयर होने लगते हैं और उससे दंगे और ज़्यादा भड़क जाते हैं, नफरत जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, पॉजिटिव चीज़ें लोग कम शेयर करते हैं, नेगेटिव चीज़ें लोग ज़्यादा शेयर करते हैं। पॉजिटिव चीज़ें उतना तेज़ी से नहीं स्प्रेड होती, नेगेटिव चीज़ें बहुत तेज़ी से स्प्रेड होती हैं। इसके अलावा देखो इश्यूज और भी हैं, जैसे डिजिटल डिवाइड का इशू है, कुछ लोगों को आता है Social Media यूज़ करना, कुछ लोगों को नहीं आता है। और मेंटल हेल्थ का इश्यूज है, लगातार Social Media पे नेगेटिविटी आती रहती है, नेगेटिविटी आती रहती है, तो मेंटल हेल्थ प्रभावित होती है। फॉरेन इंटरफेरेंस का इशू होता है, जैसे यूएस के इलेक्शन में 2016 के इलेक्शन में रशिया ने इंटरफेयर किया था, ऐसा आरोप लगे थे Social Media के थ्रू।
प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ होती है। इसके अलावा टाइम वेस्ट बहुत ज़्यादा होता है यार। आपको ना एक चीज़ सजेस्ट करता हूँ, अगर मेरी बात मानोगे तो बहुत फ़ायदा होगा। देखो कुछ लोग ना Social Media इसलिए चला लेते हैं, उनको लगता है कि यार थोड़ा टाइम पास कर लेते हैं, मिलता कुछ नहीं है, सिर्फ नेगेटिविटी ही होती है। इवन शॉर्ट्स से कुछ फ़ायदा होता नहीं है। आजकल शॉर्ट्स पे लोगों ने बेवकूफ़ <laughs> बनाना स्टार्ट कर दिया है। शॉर्ट भी फर्जी फर्जी आते हैं, मतलब कतई बेवकूफ़ी बना रहे हैं शॉर्ट वाले भी आजकल। तो ना एक आप एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, कोई भी बुक समरी वाली, फ्री वाली, जिसमें ना जब भी आपको टाइम मिले ना, जैसे खाना खा रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो, अगर आप पढ़ाई से रिलैक्स होना चाहते हो तो बुक समरी सुन लो। समझ गए? मतलब और किसी चीज़ से टाइम पास करने के बजाय ना बुक समरी से टाइम पास कर लो। अगर आपको लगता है कि मैं आज आठ घंटे पढ़ लिया हूँ, बहुत ज़्यादा बोर हो रहा हूँ, अब मुझे माइंड को थोड़ा रिलैक्स करने की आवश्यकता है, तो कोई बुक समरी सुन लो। सुन लो, देखना नहीं है, वो होता है सिर्फ ऑडियो वाला एप्लीकेशंस आपको मिल जाएंगी। उसमें ना हर तरह की बुक समरीज होती हैं, बिजनेस से संबंधित और आपस में सेल्फ डेवलपमेंट से संबंधित, कम्युनिकेशन स्किल, हर तरह की जिस भी टॉपिक से आप सर्च करना चाहते हो उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। लास्ट में देखो कुछ सजेशंस भी दिए जाते हैं आर्टिकल्स में। सजेशंस दे, जैसे देखो इंडिविजुअल लेवल पे सजेशन, फैक्ट चेकिंग की ना हैबिट डेवलप करो, मल्टीपल सोर्सेज से चीज़ें चेक करो और सिविल डिस्कोर्स मेंटेन करो, सामने वाले की आवाज़ सुनो, सामने वाले की बात सुनो, बजाय कि अपनी बात सिर्फ इम्पोज करो। डिजिटल लिटरेसी इंप्रूव होनी चाहिए। प्लेटफॉर्म लेवल पे देखो कंटेंट का बेटर मॉडरेशन होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट एल्गोरिथम होने चाहिए। अगर वायलेशन होता है Social Media नॉर्म्स का तो जल्दी से जल्दी एक्शन लिया जाए, लोकल लैंग्वेज में सपोर्ट प्रोवाइड की जाए Social Media प्लेटफॉर्म्स के द्वारा। गवर्नमेंट लेवल पे क्या होना चाहिए, क्लियर Social Media गाइडलाइंस होनी चाहिए, प्राइवेसी को बचाने के लिए लॉज स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, डिजिटल लिटरेसी सरकार स्ट्रेंथन करे। इसके बाद फेयर एक्सेस पॉलिसी होनी चाहिए। कम्युनिटी लेवल पे क्या किया जा सकता है, कम्युनिटी लेवल पे देखो वही चीज़ें हैं, पॉजिटिव कंटेंट को प्रमोट किया जाए, हम सब भी पॉजिटिव कंटेंट को ज़्यादा प्रमोट करें, नेगेटिव कंटेंट को प्रमोट ना करें। कम्युनिटी मॉडरेट करना सीखे। अगर देखो हम कोई ख़राब चीज़ देखते हैं तो उसको फ्लैग करें, रिपोर्ट करें। सिविल सोसाइटी से अपेक्षा की जाती है कि वो फैक्ट चेकिंग करें। बहुत सारे फैक्ट चेकिंग यूनिट्स हैं लेकिन वो भी बायस्ड होकर काम करते हैं, लेकिन ऐसी फैक्ट चेकिंग यूनिट्स जो वास्तव में किसी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ झुकाव नहीं रखती, सिर्फ जनता का भला उनका उद्देश्य है, ऐसी फैक्ट चेकिंग यूनिट्स को लाने की आवश्यकता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद next article environmental health regulatory agency से संबंधित है। अपना सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के इन टॉपिक्स से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
देखो 2015 में ना Paris climate change agreement sign हुआ था और 196 कंट्रीज ने ना क्लाइमेट चेंज से लड़ने का कमिटमेंट लिया था और इंडिया ने भी इस पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट को साइन किया था। आज के टाइम में क्या हो रहा है, अब देखो बाकू में COP19 की मीटिंग हो रही है और इंडिया डेवलपिंग कंट्रीज की ना आवाज बनकर सामने आ रहा है। बट देखो हमारी खुद की ना जो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं काफ़ी सीरियस हैं। अभी ना हाल ही में एमिशन गैप रिपोर्ट 2024 सामने आई यूएनईपी की तरफ से, जिसमें यह बोला गया कि पिछले साल के अपेक्षाकृत हमारे देश में ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशन है वो 6% ज़्यादा हुआ है। देखो इन्वायरमेंट को प्रभावित करने वाले ना तीन बड़े फैक्टर्स हैं। सबसे पहले है हवा में पोल्यूशन, जैसे जो पर्टिकुलेट मैटर 2.5 है, ये पहला फैक्टर। दूसरा फैक्टर है वाटर का कंटामिनेशन, पानी जो है वो बहुत ज़्यादा दूषित हो रहा है। और तीसरे नंबर पे है लैंड पोल्यूशन। लैंड पोल्यूशन में इधर उधर डाल देते हैं हम कूड़ा करकट, बाद में कूड़े का पहाड़ बन जाता है, उसके बाद में सॉइल पोल्यूशन, सॉइल का कंटामिनेशन हो जाता है, बाद में वहाँ पे कुछ उगता नहीं है। ये सारी चीज़ें आती है लैंड पोल्यूशन में। तो मेनली ये तीन तरह के पोल्यूशन हैं। लेकिन देखो आज के समय में ना बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए, जैसे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, सीपीसीबी है, इसके अलावा इन्वायरमेंटल मिनिस्ट्री है। इन्वायरमेंटल मिनिस्ट्री क्या करती है, जनरल इन्वायरमेंट पॉलिसीज बनाती है। और तीसरे नंबर पे हेल्थ मिनिस्ट्री भी है। हेल्थ मिनिस्ट्री क्या करती है, डिजीज का सर्विलेंस करती है। लेकिन एक बात बताऊं, अब देखो पोल्यूशन की वजह से जैसे एमिशन ज़्यादा हो रहा है, अब इसकी वजह से ना इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंच रहा है, सेहत को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंच रहा है। क्या कोई ऐसी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट है जो इन सब इश्यूज को ना कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से देखे कि हाँ भाई देखो अर्थ का एवरेज टेम्परेचर इंडिया में बढ़ रहा है और इसकी वजह से ये डिजीज ज़्यादा हो गए हैं, इन पेड़ पौधों को नुकसान पहुंच रहा है, या फिर वाटर की ये बॉडीज पूरी तरह से कंटामिनेट हो चुकी हैं, पीने लायक पानी नहीं बचा अभी। क्या कोई ऐसी बॉडी है जो कॉम्प्रिहेंसिवली चीजों को देखे? अब देखो हेल्थ मिनिस्ट्री है, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, लेकिन ये साइलोज में काम करते हैं, आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं होता इनका। तो एक्चुअल में इंडिया में हमें पता ही नहीं लग पाता कि अभी पोल्यूशन की वजह से या फिर एमिशन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से नुकसान कितना हो रहा है, इन्वायरमेंट पे क्या नुकसान पहुंच रहा है, हेल्थ पे क्या नुकसान पहुंच रहा है, उसकी हमें सटीक जानकारी होती ही नहीं, क्योंकि कोई एक बॉडी है ही नहीं जो चीजों को लिंक करके देखे, कॉम्प्रिहेंसिवली देखे, ब्रॉडर पिक्चर देखे। ऐसी कोई बॉडी नहीं है।
इसीलिए आज के इस आर्टिकल में जो राइटर्स हैं ना, वो इंडिया में देखो एक सेंट्रलाइज्ड एजेंसी का प्रपोजल देते हैं। उस सेंट्रलाइज्ड एजेंसी का नाम होगा EHRA। EHRA का मतलब environmental health regulatory agency. Writers कहते हैं ये डिपार्टमेंट बनाना चाहिए। क्यों बनाना चाहिए? क्योंकि देखो ये इन्वायरमेंट और हेल्थ को आपस में कनेक्ट करेगा, डेटा कलेक्शन से लेके पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन तक सभी स्टेक होल्डर्स को साथ लेके चलेगा ये डिपार्टमेंट। और इस डिपार्टमेंट को इस्टेब्लिश करने के लिए ना राइटर्स एग्जाम्पल भी देते हैं। जैसे यूएस में ना ऐसी एजेंसी है इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एजेंसी, 1970 से सक्सेसफुली काम कर रही है ये एजेंसी। इस एजेंसी ने बहुत सारे अच्छे अच्छे काम किए, एयर क्वालिटी इंडेक्स इंट्रोड्यूस किया, लेड फ्री पेट्रोल वहां पे मैंडेटरी किया, रिवर को साफ करने के लिए प्रोग्राम चलवाए। अब यूएस की ये जो एजेंसी है इन्होंने क्या क्या काम किया, जापान की एजेंसी ने क्या क्या काम किया, आपको उतना देखो याद रखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फायदे याद रखने की आवश्यकता है। जो इन्वायरमेंटल जो हमारे देश में जिसका नाम होगा EHRA, अब इसको इस्टेब्लिश करने से फायदे क्या क्या होंगे। जैसे देखो एटमॉस्फेयर में जो पर्टिकुलेट मैटर 2.5 है ना, इसकी रेगुलर मॉनिटरिंग हो सकेगी। वो केमिकल्स जो जो पोल्यूशन से रिलीज होते हैं, जिनसे कैंसर होता है, ऐसे केमिकल्स की मॉनिटरिंग हो सकेगी। इवन वेक्टर बोर्न डिजीज जो हैं, जैसे मच्छर वगैरह जिनसे डिजीज होते हैं, उन पर रिसर्च करेगी ये EHRA, यानी कि इन्वायरमेंटल हेल्थ रेगुलेटरी एजेंसी। जिसे ना राइटर एग्जाम्पल भी देते हैं। भोपाल में ना बहुत बड़ी गैस त्रासदी हुई थी भोपाल में। अगर देखो ऐसी एजेंसी होती EHRA, तो देखो प्रॉपर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया जाता। इसके बाद next article all India judicial service के सजेशन से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो इंटेंशन अच्छी है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने ना हाल ही में सजेशन दिया कि एक all India judicial service establish की जाए, जैसे आईएएस आईपीएस है, और उसी प्रकार से ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस होनी चाहिए। इसका जो एग्जाम क्लियर करें वो जजेस बने लोअर लेवल पे, लोअर कोर्ट्स में। सजेशन अच्छा है, बहुत सारे फायदे भी हैं। जैसे देखो अभी बहुत सारी पोस्ट ना खाली रहती है लोअर कोर्ट्स में अलग अलग राज्यों में। अगर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस से कैंडिडेट्स चुन के आएंगे तो एक पूल बनेगा, हर साल एक निश्चित संख्या में कैंडिडेट्स चुन के आएंगे, उनको फिर फर्दर अपॉइंट किया जा सकता है अलग अलग राज्यों के लोअर कोर्ट्स में। करप्शन कम होगा। अभी देखो हाई कोर्ट्स जो हैं वो डिसाइड करती हैं कि कौन डिस्ट्रिक्ट जज होगा। इवन कई बार तो बार से किसी वकील को उठा के आइडेंटिफाई करके उसको डिस्ट्रिक्ट जज बना दिया जाता है। प्रमोशन के थ्रू कम जज डिस्ट्रिक्ट जज बनते हैं।
और लोअर लेवल पे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो सबऑर्डिनेट जजेस होते हैं ना, उनको अपॉइंट तो हाई कोर्ट के द्वारा किया जाता है, लेकिन सिलेक्ट उस स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा किया जाता है। For example Haryana public service commission है, ये एग्जाम कंडक्ट करेगी और उस एग्जाम को क्लियर करके जो कैंडिडेट्स एग्जाम क्लियर करेंगे वो सबऑर्डिनेट जज बनेंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, उनको अलग अलग जगह पे अपॉइंट किया जाएगा। और बाद में हाई कोर्ट की मर्जी है कि वो इन्हीं सबऑर्डिनेट जज में से किसी एक को डिस्ट्रिक्ट जज बनाए या फिर बार में लोकल लेवल पे जो बार होती है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, यानी जो वकील होते हैं उनमें से किसी को डिस्ट्रिक्ट जज बना दे, ये हाई कोर्ट पर डिपेंड करता है। आमतौर पे देखो बार से ही ज्यादा कैंडिडेट्स को उठा के डिस्ट्रिक्ट जज बनाया जाता है और इसमें काफी करप्शन नेपोटिज्म चलता है। अगर देखो एक ऑल इंडिया लेवल का एग्जाम होगा तो फिर उसमें करप्शन कम होगा, जैसे यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करती है करप्शन कम होता है, वैसे ही जजेस चुन के आएंगे वो बिना करप्शन के चुन के आएंगे। इंटर स्टेट ट्रांसफर की जा सकती है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, जहां अभी वैकेंसी ज्यादा है वहां भेजे जा सकते हैं कैंडिडेट्स को। एफिशिएंसी इंप्रूव होगी, जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट होकर काम कर सकेगी, क्योंकि इन, इंडिपेंडेंट एग्जाम से कैंडिडेट चुन के आए हैं जज बनने के लिए, तो वो इंडिपेंडेंट होकर काम करेंगे। ये सारे फायदे हैं, लेकिन देखो नुकसान भी हैं। अब जैसे देखो हाईकोर्ट किसी को डिस्ट्रिक्ट जज बना रही है, हाईकोर्ट ये सब चीजें देखती हैं कि उस पर्सन को जिसको हम डिस्ट्रिक्ट जज बना रहे हैं उसको लोकल लेवल की लोकल लेवल पे नॉलेज है या नहीं, लोकल लैंग्वेज आती है या नहीं आती है। अगर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस से जो कैंडिडेट्स चुनेंगे वो डिस्ट्रिक्ट जज बनेंगे तो कोई जरूरी नहीं उनको लोकल कंडीशंस के बारे में पता हो। नेक्स्ट पॉइंट, अगर देखो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस से कैंडिडेट्स चुन के आएंगे वो जज बनेंगे, अगर इसमें थोड़ा सा भी एग्जीक्यूटिव यानी सरकार का दखलंदाजी है ना, तो जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंस है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट, देखो लीगल एजुकेशन ना अलग अलग राज्यों में अलग अलग है, कानून अलग अलग राज्यों में कुछ कुछ अलग अलग हैं। तो एक कैंडिडेट की ट्रांसफर हुई है दूसरे राज्य में, तो उसको दूसरे राज्य के कानूनों के बारे में तो पता ही नहीं जो अलग हैं, समझ गए। नेक्स्ट पॉइंट, अभी देखो अलग अलग राज्यों में ना जजेस की सैलरी, पे स्ट्रक्चर, इंसेंटिव अलग अलग है, तो उनको एक लेवल पे लेके आना वो एक बहुत डिफिकल्ट चीज है। नेक्स्ट पॉइंट, देखो लोकल लेवल पे लोकल लैंग्वेज में सुनवाई हो वो एडवांटेज चला जाएगा। अगर बाहर के जज, फॉर एग्जांपल तमिलनाडु के जज हरियाणा में काम करने के लिए आएंगे तो फिर वो हिंदी में नहीं सुनवाई कर सकेंगे क्योंकि उनको हिंदी आती नहीं, तमिल आती है, तो वो लोकल एडवांटेज खत्म हो जाएगा लोकल लैंग्वेज का। लास्ट पॉइंट, देखो ऐसा भी हो सकता है कि एग्जाम कंडक्ट करने से किसी राज्य के जो रिप्रेजेंटेशन है ज़्यादा हो जाए, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का बिजनेस और ज़्यादा प्रोस्पर हो जाएगा। तो ये सारे नुकसान है, आर्गुमेंट्स दिए जाते हैं ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस बनाने के अगेंस्ट। वैसे देखो राज्यसभा को ना एक्सक्लूसिव पावर है, दो तिहाई मेजोरिटी के साथ रेजुलेशन राज्यसभा में पास किया जाता है, तो पार्लियामेंट के कानून की सहायता से all India judicial service establish की जा सकती है।
आप बताइए आपकी क्या राय है, all India judicial service establish होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए? और इस प्रकार की घटना फिर बचाई जा सकती थी। और जो ये EHRA होगी ना, ये सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को प्रमोट करेगी, जिससे innovation आएगा, ग्रीन जॉब्स क्रिएट होंगी, लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल रिजिलियंस आएगा, मतलब इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए फंड्स वगैरह जुटा सकेगी ये बॉडी, मतलब बहुत से अच्छे अच्छे काम कर सकेगी। अभी क्या होता है, अलग अलग मिनिस्ट्रीज के बीच में ना कोऑर्डिनेशन में बहुत दिक्कत आ जाती है, टाइम लग जाता है, लेकिन तीनों को मिला के ये एजेंसी बनेगी EHRA। तो इन्वायरमेंट संबंधित मामलों में जल्दी जल्दी डिसीजन लिया जा सकेगा, मतलब ऐसे इश्यूज जिसमें इन्वायरमेंट, हेल्थ, ये सब चीज़ें आपस में कनेक्टेड हैं, जल्दी से फैसला लिया जा सकेगा। तो इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, कैसे ये बॉडी काम करेगी? ये एजेंसी देखो सेंट्रल लेवल पे तो इंडिपेंडेंट होकर काम करेगी और सेंट्रल गवर्नमेंट का ज़्यादा दखल नहीं होगा। इसमें एक्सपर्ट्स को अपॉइंट किया जाएगा और वो एक्सपर्ट्स जो हैं फैक्ट्स के बेसिस पे ऑब्जेक्टिविटी के साथ में फैसले लेंगे। चीज़ों को रेगुलरली मॉनिटर करने के लिए एक सिस्टम सेटअप किया जाएगा, जैसे पर्टिकुलेट मैटर 2.5 अभी कितना है, क्या करना चाहिए। फिर देखो स्टेट लेवल पे ना स्टेट यूनिट्स भी इस्टाब्लिश होंगी, उनका उनका जो फोकस होगा वो लोकल प्रॉब्लम्स पे होगा। और नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पोल्यूशन मॉनिटरिंग स्टेशंस होंगे, हेल्थ के इंपैक्ट को असेस करने के लिए यूनिट्स होंगी, इमरजेंसी में रिस्पॉन्स करने के लिए यूनिट्स होंगी, ये सब होगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। और लास्ट में राइटर देखो ये बोलते हैं जब ये बॉडी बने ना, ऐसा ना हो कि हाँ ये नॉर्मल बॉडीज की तरह हो जाए, मैन पावर की दिक्कत ना आए, बजट एलोकेशन की दिक्कत ना आए, और इंडस्ट्री लॉबीज की तरफ से देखो रेसिस्टेंस आ सकता है, तो इस बॉडी को पावर्स भी देनी होगी, मॉडर्न इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट आएगी, मॉडर्न इक्विपमेंट्स सरकार को प्रोवाइड करने होंगे, टेक्निकल एक्सपर्टीज के लिए एक्सपर्ट जब इस बॉडी में काम करें तो उनको उनका जो रीनमरेशन है वो ठीक होना चाहिए। तो ये सब प्रॉब्लम देखो पहले से आ सकती हैं। राइटर्स जिन्होंने आर्टिकल लिखा है वो पहले से अनुमान लगा रहे हैं कि ये प्रॉब्लम आमतौर पे किसी बॉडी को फेस करने पड़ता है भारत में, तो ये सब प्रॉब्लम्स ना आए उसके लिए जो बिल पार्लियामेंट में लाया जाए ना इस प्रकार की बॉडी को इस्टेब्लिश करने के लिए, बिल में इन सब चीज़ों का प्रोविजन पहले से होना चाहिए। समझ गए? तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया EHRA के बारे में। चलते हैं आगे। अब बात करें कौन कौन से आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए। ये EHRA वाला आर्टिकल हमने अभी डिस्कस किया था और इसमें ये बोला गया है ऐसी एक environmental health regulatory agency establish की जाए जो तीनों डिपार्टमेंट्स को साथ लेके चले। इसके बहुत सारे फायदे होंगे। केस स्टडी से बताया गया यूएस में कितने फ़ायदे हुए हैं। तो अभी तीन अलग अलग बॉडीज़ हैं, जैसे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है, तीनों अलग अलग काम करते हैं लेकिन अच्छे से काम नहीं कर पाते। फिर यूएस का एग्जाम्पल मैंने दिया था, जर्मनी जापान का एग्जाम्पल मैंने जानबूझ के नहीं दिया क्योंकि एक बहुत है बॉडी एग्जाम्पल देने के लिए। फिर हमने डिस्कस किया था कैसे ये बॉडी काम करेगी, बहुत सारे फायदे होंगे इस बॉडी के, इन्वायरमेंट और हेल्थ डेटा का इंटीग्रेशन होगा और evidence based, fact based, science based decision लिए जा सकेंगे, मेजर प्रोजेक्ट्स का हेल्थ इंपैक्ट असेसमेंट हो सकेगा, ग्रीन जॉब्स क्रिएट होंगी, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस आएंगी, लोगों में एंगेजमेंट इंक्रीज होगा, एजुकेशन, ये तो नॉर्मल से पॉइंट है। फिर तीन लेवल पे बॉडीज इस्टेब्लिश करने की बात कही गई थी। तीन लेवल पे मतलब एक सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। हर एक बॉडी का काम भी मैंने आपको बताया क्या काम होगा। फिर ये भी बताया कि ब्यूरोक्रेटिक इनर्शिया आएगा, इंडस्ट्रीज की तरफ से रेसिस्टेंस आ सकता है, फंड कई बार कम मिलता है, वो सारे पॉइंट्स पे हमने डिस्कस किए। Social Media वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था किस प्रकार से Social Media में आज के समय में बहुत पोलराइज हो गई है Social Media भी, जैसे ट्विटर को क्विट कर दिया the guardian newspaper ने। और उसके बाद में हमने अभी थोड़ा बैकग्राउंड भी डिस्कस किया था, कौन-कौन से फेमस Social Media प्लेटफॉर्म्स हैं, कौन-कौन से अल्टरनेटिव के तौर पे इमर्ज हो रहे हैं। और फिर हमने पॉजिटिव इफेक्ट्स को भी डिस्कस किया, पॉजिटिव इफेक्ट्स क्या हैं, नेगेटिव इफेक्ट्स क्या हैं Social Media के। पॉजिटिव इफेक्ट्स जैसे वॉइस मिलती है मार्जिनलाइज सेक्शंस को, सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती है, ये सब है, और क्विक इन्फॉर्मेशन शेयरिंग होती है। और नेगेटिव इफेक्ट में मैनिपुलेशन होता है, पॉलिटिकल मैनिपुलेशन, हेट स्पीच काफ़ी तेज़ी से वायरल होती है। फिर लास्ट में ये भी हमने डिस्कस किया था कि क्या-क्या करना चाहिए, इंडिविजुअल लेवल पे क्या करना चाहिए, कम्युनिटी लेवल पे क्या करना चाहिए, सरकार के लेवल से क्या एक्सपेक्टेशन है, Social Media प्लेटफॉर्म से क्या एक्सपेक्टेशन है, वो सब भी हमने डिस्कस किया। लास्ट में जो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है वो भी देखो Social Media से ही संबंधित है। क्वेश्चन ये है, फ्री स्पीच और रेगुलेटेड कंटेंट के बीच में कैसे बैलेंस इस्टेब्लिश किया जाए। 250 वर्ड्स का आंसर आपको देना है, 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक देखो आप अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.